दोस्तो बिग बॉस इजन 16 का लाइफ फीड में इसमय गर के अंदर यदि आप एक नजर डालेंगे तो आपकी हसी नहीं रुकेगी ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तो यहाँ पर सुम्बल तोकिर खान ने इन दिनों रात होते ही अपने कंदो पर एक नई जिम्मेदारी उठा ली है दरसल दोस्तो सुम्बल तोकिर खान यहाँ पर सिव ठाकरे और MC स्टेन की दादी बनने की भूमी का निवा रही है ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तो सुम्बल तोकिर खान पिसले 2-3 दिनों से हर रोज रात को MC स्टेन और सिव ठाकरे को होरर कहानिया सुनाती है जी हैं दोस्तो भूत परेत की कहानिया सुनने में स्टेन को और सिव ठाकरे को काफी मज़ा आता है और दोनों सदसी सुम्बल के सुरू होते ही इतने द्यान से कहानी को सुनते हैं जिसके कोई सीमा नहीं है तस्विरों को देख कर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दोनों का द्यान पुरी तरीके से सुम्बल की कहानी पर है और वो इधर उधर की बात आपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं दरसल दोस्तों यहां पर सीव ठाकरे तो फिर भी थोड़ी बहुत बीच बीच में मस्ती करने लगते हैं लेकिन MC Stain को यह कहानिया सुनने में इतना मज़ा आता है कि वो सुंबल को कहते हैं कि अगर यह सुने चाहे ना सुने मुझे यह कहानी पूरी सुननी है चाहे चाहे दूसरे कने में चल कहीं भी चल मेर को पूरी कहानी सुना जिहां दोस्तों स्टैन को होडर कहानीय सुनने में काफी मज़ा आता है और सुम्बल भी पिसले तीन दिनों से MC Stain और सिव ठाकरे को होरर कहान या सुना कर सुलाती है फिलाल दोस्तों आपको सुम्बुल स्टेन और सिव का ये अंदाज कैसा लगा मैं कोमेंट करके जरूर बताएं यदि आप बिन के फैन से तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें